हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। अभी तक हमने alimentary canal के बारे में पूरा डिस्कस किया है, उसके अलग-अलग पार्ट्स के बारे में देखा, mouth से लेकर के anus तक। हमने बक्कल कैविटी की बात की, then pharynx, oesophagus, stomach, small intestine and large intestine. Last class में हमने लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में डिटेल में पढ़ा था, उसके कुछ फंक्शंस देखे थे। एक बार आपको रिकैप कर दूं मैं, क्या क्या करती है large intestine. Absorption of water, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम अब्जॉर्प्शन कौन करता है? Small intestine. कुछ आयंस का अब्जॉर्प्शन करती है, विटामिन्स करती है, कुछ बैक्टीरिया भी होते हैं, ठीक है। उसके बाद आज की class में हम बात करेंगे जो digestive glands हैं उनके बारे में। Salivary gland के बारे में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, उसके बारे में हमने पहले जब सलाइवा का डिस्कशन किया था तब डिटेल में डिस्कस कर लिया था, हालांकि उसको भी एक बार देख लेंगे। लेकिन अभी हम देखते हैं pancreas के बारे में। सो pancreas आप जानते हो कि एक मिक्स्ड ग्लैंड है, या कंपाउंड ग्लैंड बोल सकते हैं इसको, या हेट्रोक्राइन ग्लैंड बोल सकते हैं, तीनों कोई भी नाम हम इसको दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये दोनों तरीके का हो सकता है। हेट्रोक्राइन का मतलब क्या है कि exocrine भी है और endocrine भी है। सो आपको ध्यान रखना है कि pancreas is a mixed gland, it is both exocrine as well as endocrine. एक बात क्लियर है। Then दूसरी बात आप ये ध्यान रखना कि जो मैक्सिमम पोर्शन है, 99% जो पोर्शन है वो exocrine वाला पोर्शन होता है, और उसको हम क्या बोलते हैं, जो exocrine पोर्शन है इसको हम बोलते हैं, ये देखना आप ध्यान से, exocrine पोर्शन उसको क्या बोलेंगे, pancreatic acini. और जो endocrine वाला पोर्शन है उसको हम बोलते हैं islets of Langerhans, जो कि क्या सिक्रेट करता है, कुछ हार्मोन सिक्रेट करता है, लाइक इंसुलिन, ग्लूकागोन, सोमेटोस्टेटिन, इस टाइप से, ठीक है। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि 99% पोर्शन exocrine, ओनली 1% पोर्शन जो है वो कैसा है, endocrine है। सो एक बार देखते हैं digestive glands. First one is pancreas, it is a heterocrine और मिक्स्ड ग्लैंड, क्लियर है बात। Then exocrine portion को हम क्या बोलेंगे, pancreatic acini, ठीक है। Then cells within the acini secrete a mixture of fluid and digestive enzymes called pancreatic juice. और pancreatic जूस को हम बोलते हैं रिचेस्ट डाइजेस्टिव जूस। अब रिचेस्ट डाइजेस्टिव जूस क्यों बोलते हैं उसको, क्योंकि ये कोई भी सब्सटेंस हो उसको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, सभी का Digestion कर देता है। ये बेसिकली सभी में मतलब प्रोटीन्स का Digestion कर देगा, कार्बोहाइड्रेट्स का Digestion कर देगा और फैट का Digestion कर देगा, ठीक है। इसके अंदर सारे एंजाइम्स होते हैं जो प्रोटीन्स के Digestion के लिए, कार्बोहाइड्रेट के Digestion के लिए और फैट के Digestion के लिए होने चाहिए। क्लियर है बात? इसलिए इसको बोलते हैं रिचेस्ट डाइजेस्टिव जूस। क्लियर हुई बात आपको यहाँ तक? Then endocrine portion अभी हमने बताया कि islets of Langerhans या फिर इसको पैंक्रियाटिक आइलेट्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये नाम मोस्ट कॉमनली है, आपके एनसीईआरटी में भी यही नाम दे रखा है, islets of Langerhans, जो कुछ अलग अलग सेल सिक्रेट करता है, basically alpha cell, beta cell, delta cell, gamma cell, इस टाइप से। सो उनको हम अभी देखेंगे। सो कुछ हार्मोन सिक्रेट होते हैं। endocrine वाला पोर्शन का मतलब है हार्मोन सिक्रेटिंग, जो हार्मोन्स को सिक्रेट करता है। कौन कौन से होंगे? ग्लूकागोन जो कि अल्फा सेल्स के द्वारा प्रोड्यूस होता है, then insulin beta cells के थ्रू द्वारा प्रोड्यूस होता है, then somatostatin और उसके बाद पैंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, इस टाइप से। लेकिन इनके अलावा भी बहुत सारे और हार्मोन्स प्रेजेंट होते हैं। बच्चे अक्सर सोचते हैं कि सिर्फ चार ही हार्मोन होते हैं यहाँ पे, लेकिन इन चार के अलावा और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन मोस्ट कॉमनली जो है वो ये चार होते हैं। ये क्वेश्चन आपकी नीट में कई बार पूछ चुके हैं कि ग्लूकागोन कौन सी सेल से बनता है, इंसुलिन कौन सी सेल से, सोमेटोस्टेटिन कौन सी सेल से, और ये डेल्टा सेल से बनता है, और फिर ये है पैंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, ये पी सेल्स होती हैं बेसिकली। क्लियर है बात यहाँ तक? अब हम बात करते हैं pancreatic duct के बारे में, एसेसरी pancreatic duct के बारे में, और एक डायग्रामेटिकली हम इसको समझ लेते हैं। अब हम डायग्रामेटिकली समझते हैं कि किस तरीके से डक्ट जो है वो यूनाइट होके क्या-क्या बना रही हैं। देखो, Liver की दो लोब्स होती हैं, अभी हम pancreas के बाद में Liver के बारे में ही डिस्कस करेंगे। सो राइट Liver से आने वाली, देखो ये Liver का एक लोब है, राइट लोब, ये left लोब, ठीक है। सो ये वाली है, इसको हम बोलते हैं right hepatic duct. The duct from right portion of liver is called right hepatic duct and similarly from left portion is called left hepatic duct, ठीक है। ये दोनों डक्ट आपस में ज्वाइन होंगी और उसको बोलते हैं कॉमन बाइल डक्ट, ठीक है। Then जो Gall bladder है, Gall bladder आपको पता है कि Liver के राइट पोर्शन में नीचे प्रेजेंट होता है। सो Gall bladder की जो डक्ट है उसको हम बोलते हैं cystic duct, cystic duct. ये आपके एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है डायग्राम में, लेकिन आप ये ध्यान रखेंगे कि जो Gall bladder है उसकी डक्ट को हम क्या बोलते हैं, cystic duct. अब देखो ये सारी क्या क्या, आर एच डी लिख देता हूँ मैं इसको, right hepatic duct, R H D और एल एच डी, ये कंबाइन करके क्या बना रही है, common hepatic duct, C H D, ठीक है। अब कॉमन जो हिपेटिक डक्ट बोल दो, ठीक है, और जो cystic duct है ये आगे चल के Pancreatic duct के साथ। Pancreatic duct को बोलते हैं Duct of Wirsung. ये दोनों duct, duct from gall bladder and ये जो कॉमन डक्ट है यहाँ से राइट और left लोब से, वो आगे चल के pancreatic duct के साथ फ्यूज करेंगी और वो एक ब्रॉड पोर्शन में ओपन हो जाती हैं। उसको क्या बोलते हैं हम लोग, यहाँ पे दिखा रखा है हिपेटोपैंक्रिएटिक एम्पुला या फिर एम्पुला ऑफ वेटर भी बोलते हैं इसको। ठीक है, मैंने क्या बोला कि right hepatic duct left hepatic duct fuse करेंगी, then gall bladder से आने वाली cystic duct ये इस कॉमन जो बाइल डक्ट है इसके साथ फ्यूज करेगी। ठीक है, और नीचे आकर के एक ब्रॉड पोर्शन में ओपन होती हैं pancreatic duct के साथ कंबाइन करने के बाद, उस पोर्शन को क्या बोलते हैं, हिपेटोपैंक्रिएटिक एम्पुला। क्लियर है बात, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा ये डक्ट है pancreas की, इसको बोलते हैं pancreatic duct, और pancreatic duct का नाम अभी हमने बताया Duct of Wirsung, ध्यान रखना है आपको। ये अभी यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको देख लेते हैं बाद में। पहले आप एक चीज़ और देख लो, ये है accessory duct, इसको Duct of santorini भी बोलते हैं। Pancreas देखो, ये pancreas का स्ट्रक्चर है, ये pancreas है इतना, इसमें जो मेन है ये वाली, इसको क्या बोलते हैं, pancreatic duct और Duct of Wirsung. एक accessory duct होती है, इससे निकलती है जो डुओडेनम में, ये डुओडेनम पोर्शन है स्मॉल इंटेस्टाइन का, ठीक है, ये जेजुनम पोर्शन हो गया। सो pancreatic duct प्लस यहाँ gall bladder वाली डक्ट और कॉमन जो डक्ट है वो, ये तीनों ओपन कहाँ पे हो रही है, हिपेटोपैंक्रिएटिक एम्पुला में, जिसको एम्पुला ऑफ वेटर भी बोलते हैं। एक और डक्ट होती है जिसको बोलते हैं accessory duct, ठीक है, इसका नाम क्या होता है, Duct of santorini. सो एक बार देख लेते हैं क्या लिखा है। Pancreatic duct, pancreatic juices are secreted by exocrine cells, ठीक है, इनटू स्मॉल ducts, इन ducts में, that ultimately unite to form two larger ducts. दो लार्ज ducts की फॉर्मेशन हो रही है, कौन कौन सी, pancreatic duct ये वाली, then accessory duct. Pancreatic duct को बोलते हैं Duct of Wirsung, आप ध्यान रखना, Duct of Wirsung pancreatic duct को बोलते हैं। और accessory duct को क्या बोलते हैं, Duct of santorini, ठीक है। Then pancreatic duct joins the common bile duct. अभी हमने बताया कि राइट और लेफ्ट से आने वाली को क्या नाम दे दिया हमने, common, common bile duct. Pancreatic duct joins the common bile duct from liver and gall bladder, ठीक है, and enters the duodenum as a dilated common duct called hepatopancreatic ampulla और एम्पुला ऑफ वेटर। क्लियर हुई बात आपको यहाँ तक?
अब ये जो हिपैटोपैंक्रिएटिक एम्पुला है, जिसको एम्पुला ऑफ वेटर भी हमने बोला है, इसको एक स्फिंक्टर गार्ड करता है और उस स्फिंक्टर को हम क्या बोलते हैं, स्फिंक्टर ऑफ ओडाई या फिर स्फिंक्टर ऑफ हिपैटोपैंक्रिएटिक एम्पुला, क्योंकि हिपैटोपैंक्रिएटिक एम्पुला का ही तो स्फिंक्टर है जिसको जो स्फिंक्टर इसको गाइड कर रहा है, तो इसका ये भी नाम बोल सकते हैं स्फिंक्टर ऑफ हिपैटोपैंक्रिएटिक एम्पुला, या फिर ये इंपॉर्टेंट है स्फिंक्टर ऑफ ओडाई। क्लियर है बात? सो देख लेते हैं क्या लिखा है। The passage of pancreatic juice and bile through the hepatopancreatic ampulla into small intestine. ये जो पोर्शन है डुओडेनम पोर्शन ही तो है ये स्मॉल इंटेस्टाइन का, is regulated by a mass of smooth muscles, जिसको बोलते हैं sphincter of hepatopancreatic ampulla. Clear हुई बात आपको यहाँ तक? इस एम्पुला को गार्ड करने वाला एक स्फिंक्टर होता है स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, ये था। अब इससे अबाउट 2.5 सेंटीमीटर अप्रोक्स ढाई से 3 सेंटीमीटर ऊपर एक और होता है accessory duct का स्फिंक्टर। वो देखना क्या लाइन लिखी है, accessory duct leads from pancreas, ठीक है, स्टार्ट कहाँ से हो रही है, accessory duct pancreas से स्टार्ट हो रही है। Then empties into duodenum, empties into duodenum में एम्प्टी हो रही है about 2.5 centimetre superior to the hepatopancreatic ampulla. Clear है बात कि accessory duct जो है वो कहाँ से स्टार्ट होगी, pancreas से स्टार्ट होती है और एम्प्टी कहाँ पे हो रही है, duodenum portion of a small intestine में, about 2.5 centimetre above the hepatopancreatic ampulla. Clear है? अब एक बार क्विक रिकैप दे दूँ इसका, हमने जो अभी हमने देखा है, क्या दो लोब्स होती हैं Liver की, राइट हिपैटिक और लेफ्ट हिपैटिक, दोनों कॉमन बाइल डक्ट बनाती हैं। Gall bladder से आने वाले डक्ट को cystic duct बोलते हैं, ठीक है। तो cystic duct और कॉमन बाइल डक्ट जो है ये आपस में फ्यूज करेंगी और एक pancreatic duct, ये सारी मिलके ओपन कहाँ हो रही है, हिपैटोपैंक्रिएटिक एम्पुला। कहाँ पोर्शन है, डुओडेनम पोर्शन है स्मॉल इंटेस्टाइन का। उससे फिर पैंक्रिएट, pancreatic duct को हम क्या बोलते हैं, Duct of Wirsung duct. फिर accessory duct होती है एक pancreas की, उसको हम क्या बोलेंगे, हमने अभी इसका क्या नाम दिया था, Duct of santorini. ये डक्ट कहाँ से स्टार्ट होती है, pancreas से स्टार्ट होती है and empties into the duodenum, empties into the duodenum portion में एम्प्टी होती है about 2.5 centimetre of the hepatopancreatic ampullae, ठीक है। फिर एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है, जो exocrine पोर्शन है वो ये सारा पोर्शन जो है ये exocrine वाला होता है। जो endocrine पोर्शन है 1% जिसको हमने बोला था वो टेल रीजन में होता है, इसको बोलते हैं टेल रीजन, और ये है body, body of pancreas and this one is tail region. So जो हार्मोनल पोर्शन है, जो endocrine पोर्शन है वो प्रेजेंट होता है टेल रीजन में। क्लियर है बात? सो कई बार आपसे एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अगर pancreatic duct ब्लॉक हो गई तो कौन से कंपाउंड का Digestion नहीं हो पाएगा properly. So the answer is fats. Fats जो है वो प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो पाएंगे और because they contain pancreatic lipase. That is which compound or food, food substance remain undigested if pancreatic duct is blocked. So the answer is fats. Clear है बात? ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। Then कई कई बार क्या होता है कि जो pancreas है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाती है और कई कई कंडीशंस में तो उसको रिमूव भी करना पड़ जाता है। सो उस कंडीशन को हम बोलते हैं पैंक्रिएटाइटिस। अगर pancreas में इन्फ्लामेशन हुआ है तो उसको हम क्या बोलेंगे? पैंक्रिएटाइटिस। अब हम बात करते हैं Liver के बारे में। Liver को आप हेपर भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये सबसे बड़ा होता है, लार्जेस्ट होता है, हैवीएस्ट होता है। अबाउट 1.4 टू 1.5 kg इसका वेट होता है। So largest and heaviest gland of the body. Then of all the organs of body it is second only to the skin in size. अगर हम पूरी बॉडी की बात करें तो लार्जेस्ट जो ऑर्गन है वो कौन है? स्किन है। लेकिन जो उसके बाद है वो कौन होगा? Liver होगा। Then liver is located inferior to diaphragm. Diaphragm क्या होता है? आगे जब हम रेस्पिरेशन के बारे में डिस्कस करेंगे तो वहाँ हम बताएंगे कि डायफ्राम एक सीट ऑफ मसल होती है that helps in inspiration and expiration. मतलब एयर को इनहेल करने में और एक्सहेल करने में डायफ्राम का ही रोल होता है। क्लियर है? Then दो लोब होती है Liver की। अभी इससे पहले हमने देखा था कि राइट लोब जो थोड़ी सी बड़ी होती है और एक स्मॉल left लोब होती है और दोनों कनेक्टेड होती हैं आपस में बीच में। वो किसके द्वारा कनेक्टेड होती हैं? falciform ligament के द्वारा। The two lobes, larger hepat larger right lobe and smaller left lobe are connected by और ज्वाइंड बाय falciform ligament. Clear है बात यहाँ तक? Then liver जो है वो कवर्ड होता है बाई glission's capsule. ये क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कि liver is covered by Glisson's capsule, ठीक है। अब Liver के अंदर कुछ स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट्स होती हैं, उनको हम बोलते हैं hepatic lobules and these hepatic lobules contains hepatocytes. ये क्वेश्चन भी ध्यान रखना आप कि structural and functional unit of liver क्या है? Hepatic lobules which contains hepatocytes. Clear है? Then कुछ phagocytic cells होती हैं Liver की, उनको हम बोलते हैं Kupffer cells. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि Kupffer cells कहाँ प्रेजेंट होती हैं और क्या करती हैं। सो ध्यान रखना, Kupffer cells जो हैं these are present in liver and phagocytosis करने में हेल्प करती हैं। जो पैथोजन वगैरह हैं जो हार्मफुल हैं उनको किल कर देती हैं, उनको इंगल्फ कर लेती हैं। अब हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ Liver के बारे में।
सो glission's capsule के बारे में आपको एक बात मैं और बता दूं कि glission's capsule क्या था, liver is covered by Glisson's capsule. तो glission's capsule जो है वो एक स्पेसिफिक करेक्टर है मैमल्स का, ध्यान रखना आप। Glisson's capsule is also a specific character of mammals. अब बात करते हैं फंक्शंस ऑफ liver की। बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करता है, हमने सात लिखे हैं, इनके अलावा भी बहुत सारे और भी फंक्शंस होते हैं। क्या क्या है एक बार देख लेते हैं। Production of a bile juice. अब ये ध्यान रखना कि Liver जो है bile juice का प्रोडक्शन करता है, लेकिन bile juice जो है स्टोर कहाँ होगा, वो gall bladder में होगा। ये क्वेश्चन भी आप ध्यान रखना, कई बार बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं क्या कि bile juice produce कहाँ होता है और स्टोर कहाँ होता है, इसमें कंफ्यूजन रहता है उनको। सो ध्यान रखना है कि Liver जो है कंटिन्यूसली bile juice produce करता रहता है, लेकिन जो bile juice बना है वो स्टोर कहाँ पे होगा, वो स्टोर होगा gall bladder में। क्लियर है फर्स्ट पॉइंट। Then detoxification में भी हेल्प कर सकता है। डिटॉक्सिफिकेशन क्या होता है, मतलब जो एक हार्मफुल सब्सटेंस है बॉडी के, उनको बॉडी से बाहर निकालने में भी Liver जो है वो हेल्प करता है, ध्यान रखना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। Then urea का प्रोडक्शन करता है, यूरिया साइकिल आगे हम पढ़ेंगे, और ऑर्निथाइन साइकिल जिसको बोलते हैं, उसके प्रोडक्शन में भी हेल्प करता है liver. Then liver stores glycogen, glycogen को स्टोर करता है, ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन भी करता है, और ग्लाइकोजन के ब्रेकडाउन के लिए एक टर्म यूज करते हैं हम, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ठीक है। It also stores nutrients, ions, vitamins, बहुत सारे विटामिन्स को भी ये स्टोर करता है, like vitamin B one, B two, B seven, biotin, ठीक है, इस टाइप से विटामिन ए, विटामिन के, बहुत सारे विटामिन्स को ये स्टोर करता है। Then breakdown of a RBCs, RBCs के ब्रेकडाउन में भी ये हेल्प करता है। तो ये सब फंक्शन हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। क्लियर है। अब हम बात करते हैं gall bladder के बारे में। सो gall bladder है वो आपको पता है कहाँ पे प्रेजेंट होता है, राइट जो लोब थी Liver की उसके अंदर नीचे पोस्टीरियर सरफेस में gall bladder प्रेजेंट होता है। ये क्या करता है, it stores the bile juice which is produced by liver. Liver जो bile juice produce करता है उसको कौन स्टोर करता है, gall bladder स्टोर करता है। Gall bladder के बारे में देखते हैं क्या क्या लिखा है। Pear shaped sac located in a depression of posterior surface of a liver. ठीक है, ये बात क्लियर हुई आपको। Then gall bladder जो है वो क्या करता है, it absorbs most of the bile juice. Liver तो कंटिन्यूसली प्रोड्यूस करता जा रहा है bile juice को, सो gall bladder उसको अब्जॉर्ब करेगा and make it more concentrated, उसको कंसंट्रेटेड बना देता है वो। ठीक है, कई कई बार क्या होता है कि किसी किसी पर्सन में ये दिक्कत हो जाती है कि जो इन्फ्लामेशन है Gall bladder की ये होने लग जाती है, या फिर इसमें कोई इसकी फंक्शनिंग में दिक्कत आ जाती है। सो Gall bladder को हमें रिमूव करना पड़ता है, जिसको आप हिंदी में पित्त की थैली भी बोलते हैं। इसको कई बार रिमूव करवाना पड़ जाता है। सो क्या इस, इसका साइड इफेक्ट क्या होगा अगर Gall bladder को रिमूव कर दिया है? सो फैट Digestion जो है उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी। सो जिन पर्सन का ये ऑपरेशन होता है जिसका Gall bladder रिमूव कर दिया जाए, सो उनको ये एडवाइस किया जाता है कि आप फैट रिच डाइट जो है वो कम से कम लें। ठीक है, क्यों? क्योंकि अगर Gall bladder रिमूव कर दिया तो Gall bladder क्या कर रहा था, अब्जॉर्ब कर रहा था bile juice को and make it more concentrated, उनको कंसनट्रेटेड बना रहा था, उनको ज़्यादा कंसनट्रेटेड बना रहा था। अब ये काम तो हो नहीं पाएगा। सो मोटापा जो है वो ऐसे पर्सन्स में ज़्यादा तेज़ी से आता है एज़ कंपेयर टू जो नॉर्मल है वो। ठीक है, मैंने क्या बोला कि Gall bladder जो है कई कई बार रिमूव करना पड़ जाता है। सो अगर रिमूव कर दिया तो उस पेशेंट को उसको एडवाइस करता है डॉक्टर कि आप फैटी रिच डाइट जो है वो कम से कम लीजिए। क्यों? क्योंकि Gall bladder क्या फंक्शन करता है हमें पता है कि ज़्यादा कंसनट्रेटेड कर देता है bile juice को। ठीक है, लेकिन ये कंसनट्रेटेड नहीं कर पाएगा, अगर नहीं है तो नहीं कर पाएगा। सो वहाँ पे जो ओबेसिटी आने के चांसेस वो ज़्यादा होते हैं। Then सी सी के जिसको हम बोलते हैं कोलेसिस्टोकाइनिन, ये क्या करता है, it causes contraction of a gall bladder. ये भी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों point examination point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कॉन्ट्रैक्शन कौन करवाता है, कोलेसिस्टोकाइनिन। Then एक टर्म होती है, अगर जो Gall bladder है उसमें स्टोन्स बन जाएं, सो उसके लिए एक टर्म यूज करते हैं हम बिलियरी कैलकुलाई, या फिर इसको कोलेलिथियसिस भी बोलते हैं। That is formation of stones in gall bladder, इसको बोलते हैं कोलेलिथियसिस। सो हमने Liver के बारे में डिस्कस किया, Gall bladder के बारे में डिस्कस किया, pancreas के बारे में डिस्कस किया। Salivary glands जो हैं वो हमने ऑलरेडी सलाइवा वाले पोर्शन में डिस्कस कर लिए थे। सो यहाँ तक आज की class में हम यहीं तक बात करेंगे। अगली class में हम फिजियोलॉजी देखेंगे Digestion की कि किस किस तरीके से फूड जो है वो डाइजेस्ट हो रहा है। Digestion के अलग अलग स्टेप्स देखेंगे हम होलोजोइक न्यूट्रिशन में, like ingestion, digestion, absorption, assimilation and then egestion. वो सारे स्टेप हमें डिटेल में देखने हैं। सो आप यहाँ तक वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपको कोई डाउट होती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.